नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है। साथियों, आप यदि UGC NET दिसंबर दो हज़ार अठारह की परीक्षा में आप बैठ रहे हैं और पेपर फर्स्ट के ICT के अंतर्गत Computer से रिलेटेड प्रश्न जो दिसंबर दो हज़ार अठारह में पूछे जा सकते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये बीस प्रश्न आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा, ऐसा मैं मानता हूँ। हमने जो बीस प्रश्न यहाँ पर वीडियो के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं वो विभिन्न परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं और इसी तरह से ही UGC NET दिसंबर दो हज़ार अठारह में पूछे जा सकते हैं। आइए देखते हैं बीस प्रश्न, प्रश्न क्या है, उसका उत्तर क्या है। एफ टी पी का उपयोग होता है यहाँ पर वेबसाइट डिजाइनिंग में, इंटरनेट से जोड़ने के लिए, इंटरनेट पर एक Computer से दूसरे Computer में फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ये उत्तर सी है। F D P F T P का मतलब होता है इंटरनेट पर एक Computer से दूसरे Computer में फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलिशियस प्रोग्राम अपने आप नकल नहीं करता है? ये है ट्रोजन हॉर्स। एक वायरस है ये ट्रोजन हॉर्स, जो मिलिशियस प्रोग्राम को अपने आप नकल नहीं करता है। बी सही आंसर है। तीसरा प्रश्न है कि सामान्य रूप से मल्टीमीडिया Computer सिस्टम के लिए निम्न में से कौन सी अनिवार्य आवश्यकता नहीं है? जैसे तेज सी पी यू, या बी छोटी स्टोरेज डिवाइस, बड़ी मेन मेमोरी, या डी अच्छा ग्राफिक टर्मिनल। यहाँ पर मल्टीमीडिया Computer सिस्टम के लिए छोटी स्टोरेज डिवाइस अनिवार्य आवश्यकता नहीं होती है। एम पी जी किस तरह के फाइलों का फाइल एक्सटेंशन है? एम पी जी एम पी जी फाइलों का फाइल जो करता है वो है वीडियो। ये एम पी जी जो है क्या करता है? वीडियो के फाइलों का फाइल एक्सटेंशन नहीं करता है, इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन है। ये वीडियो जो है सही आंसर है। पांचवा प्रश्न है, एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को कहा जाता है। एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को राइटिंग कहा जाता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नॉन वोलेटाइल मेमोरी के नाम से जाना जाता है? यहाँ पर सी डी रोम को भी जाना जाता है, डी वी डी रोम को भी जाना जाता है, हार्ड डिस्क को भी जाना जाता है, यानी कि उपरोक्त सभी आंसर सही है। नॉन वोलेटाइल मेमोरी ये तीनों आते हैं, इसलिए आंसर डी सही है।
सातवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति है? सी डी रोम में भी, सी डी आर डब्ल्यू में भी, डी वी डी में भी, यानी कि उपरोक्त सभी। मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की ताकत जो है तीनों में होती है। यहाँ पर आठवां प्रश्न है, सर्च इंजन क्या है? यहाँ पर देखिए, एक हार्डवेयर कंपोनेंट गलत, एक प्रोग्राम जो इंजनों की खोज करता है ये भी गलत, एक प्रोग्राम जो वर्ल्ड वाइड वेब में दस्तावेजी की खोज करता है ये भी गलत, एक मशीनरी इंजन जो डेटा की खोज करती है, एक मशीनरी इंजन है जो डेटा की खोज करती है, ये डी आंसर सही है। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा Computer का आधारभूत कार्य नहीं है? यहाँ पर देखिए, इनपुट एक्सेप्ट करना ये आधारभूत कार्य है, डेटा प्रोसेस करना ये भी आधारभूत कार्य है, डेटा स्टोर करना, ये तीनों कार्य Computer का आधारभूत कार्य है, लेकिन डेस्कटॉप कॉपी करना ये रॉन्ग आंसर है। इसलिए यहाँ पर आधारभूत कार्य नहीं है पूछा है, इसलिए बी इसका आंसर सही है। दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सभी आउटपुट डिवाइसों का एक समूह है? Scanner printer monitor, keyboard printer monitor, mouse printer monitor. यहाँ पर प्लांटर प्रिंटर मॉनिटर जो है सही आंसर है। ये आउटपुट डिवाइसों का एक समूह है, प्लास्ट planter printer monitor, D answer सही है। ग्यारहवां देखिए, एक निर्गम यानी आउटपुट कागज के मुद्रण हेतु वह प्रिंटर जो प्रकाश किरण का प्रयोग करता है और स्याही के कण कागज पर संचारित होते हैं उसे सबसे ज़्यादा वर्गीकृत किया जाता है। सभी जानते हो ये लेजर प्रिंटर का एक रूप है। यहाँ पर प्रकाश किरण वाला जो है लेजर प्रिंटर के रूप में जाना जाता है। ये बी सी आंसर सही है। बारहवां, निम्नलिखित में से कौन से सिर्फ लाइन प्रिंटर के ग्रुप हैं? यहाँ पर जो है ये ड्रम प्रिंटर, चेन और बैंड प्रिंटर जो है ये लाइन प्रिंटर का ही रूप है। ये बी आंसर सही है। तेरह नंबर क्वेश्चन, वह प्रिंटर जिस पर कैरेक्टर छाप, कैरेक्टर या छाप या अक्षर किसी मैकेनिकल इंपैक्ट के बिना बनते हैं उसे कहते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। यहाँ पर नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का ये परिभाषा है। चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? यहाँ पर लिनक्स ये ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम, Windows ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ऊपर में नहीं, लिनक्स तो ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पर ए सही आंसर होना चाहिए। यहाँ पर ए जो है ये ऑपरेटिंग सिस्टम है लिनक्स, और विनिक्स जो है ये इसका ए आंसर होना चाहिए सही, ये ए आंसर।
एक सेकेंड, ये आंसर सही होना चाहिए, लिनक्स सही आंसर है। ऑपरेटिंग सिस्टम है नहीं है कह रहा है यार, नहीं है, सिस्टम नहीं है, जबकि लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, नहीं है कह रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है यहाँ पर जो है, इसलिए जो है डी सही आंसर कर रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, इसको देख लीजिए। ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स भी है, विंडोज भी है, ओपन सोलारिस भी है, इसमें जो है वो चीज़ नहीं दिया हुआ है, ये सब है, विंडोज़ है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम में तीनों आते हैं। पंद्रह, ऑपरेटिंग सिस्टम एडिटर्स और डिगबर्स आते हैं, यहाँ पर जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। ये ऑपरेटिंग सिस्टम भी सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एडिटर्स भी सिस्टम सॉफ्टवेयर है और डिबगर्स भी जो है सिस्टम एडिटर है, इसलिए ए सही है। सोलह, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में लिखित में से कौन सा सही है? यहाँ पर डी डी करा है, ये उबुंटू इश्यूज इश्यूज मेंड्रिवा, उबुंटू डेबियन, ये उपरोक्त सभी है। ये याद रखिए, ये बहुत हार्ड क्वेश्चन है, ये operating open source operating system है ये। यहाँ पर सत्रह, ए टू और ए फोर इंगित करता है। यहाँ पर सेल सेल ए टू से सेल ए फोर तक, ए टू ए फोर, ये Computer में जो संकेत होता है, ये जो बिंदु दिया हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक के लिए होता है। ठीक है, तो ये जो है बी आंसर सही है, ये बी आंसर सही है। अट्ठारह, एक पैराग्राफ इंटेंट बढ़ाने के लिए खालिस्तान शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। पैराग्राफ इंटेंट पैराग्राफ इंटेंट करने के लिए जो है कंट्रोल एम को दबाते हैं तो पैराग्राफ इंटेंट हो जाता है। उन्नीस नंबर, वेरिफिकेशन की प्रक्रिया है। वेरिफिकेशन की प्रक्रिया ये एक्सेस की, लॉगिन की, लॉगआउट की, आर्थोनि आर्थोनिटिकेशन आर्थोटिकेशन आर्थोटिकेशन को ही जो है यहाँ पर वेरिफिकेशन करते हैं। आर्थोटिकेशन आर्थोटिकेशन का मतलब ही वेरिफिकेशन होता है। लास्ट क्वेश्चन है बीस, निम्न में से कौन एड्रेस हर रोज नहीं बदलता है? यहाँ पर स्टैटिक I P जो है ये सब बदलते थे, डायनामिक I P बदलता है, यूनिक I P बदलता है, कॉमन नेम और नंबर भी बदलता है, लेकिन स्टैटिक I P जो है वो हमेशा हर रोज़ नहीं बदलता है, ये एड्रेस बदलता नहीं है। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। इसी तरह से आपको तैयारी करना है। यदि आप UGC NET में जे आर एफ क्लियर करना चाहते हैं तो ये ये आपके बहुत उपयोगी है। साथियों, आप हमारे बहुत ही सम्मानीय सब्सक्राइबर हैं, तो आप हमारे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। व्हाट्सएप, फेसबुक में सभी सभी को आपको शेयर करना चाहिए ताकि जो गांव गरीब छात्र तक ये वीडियो और पाठ्यक्रम सभी पहुंच सके और उनको भी फ़ायदा मिले, उनको भी लाभ मिले। आप खुद लाभ उठाएं और दूसरों को भी लाभ उठाएं। चूँकि इस इस चैनल को आपको प्रमोट करना है, क्योंकि ये आपका चैनल है, इसीलिए आप यदि पहली बार आप हमारे चैनल में आए हुए हैं और वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। चूँकि सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट्स लिखना, ये सब हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। इसलिए हम आपसे बार बार निवेदन करते हैं कि यदि आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। इसलिए हम कहते हैं क्योंकि यूट्यूब को हमारे चैनल की प्रतिष्ठा को समझ आता है कि ये चैनल जो है ज़्यादा प्रतिष्ठित है, ज़्यादा लोग इसमें जुड़े हुए हैं, ज़्यादा लोग इसको फ़ायदा उठा रहे हैं, तो हमको जो है वेटेज देता है। इसलिए हम आपसे बार बार निवेदन करते हैं कि सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.